दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं भारत के संविधान निर्माता, महान समाज सुधारक, भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के महापरिनिर्वाण दिवस पर उनको कोटि कोटि नमन करता हूं। 6 दिसंबर 1956 को उनका महापरिनिर्वाण हुआ। देखिए फ्रेंड्स, उनके कई सारे उद्गार हैं, कई सारे कोटेशन हैं जो कि हर व्यक्ति की ज़िंदगी को पॉजिटिव वे में लेके जा सकते हैं। जैसा कि उन्होंने कहा था, मेरा आदर्श स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व पर आधारित समाज होगा। तो आप नीचे कमेंट करके ये बताइए कि डॉक्टर भीमराव आंबेडकर जी का वह कौन सा कोटेशन है जिसने आपकी ज़िंदगी में एक गहरा प्रभाव डाला था। और इसके बाद चलिए हम शुरू करते हैं आज के, यानी कि आज 6 दिसंबर है, 6 दिसंबर के दैनिक रोजगार समाचार। देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों में से कई सारे लोग ऐसे हैं जो ये पूछ रहे हैं कि वो रिजर्व कैटेगरी से आते हैं, सीटीईटी में उनको मात्र बयासी अंक प्राप्त हुए हैं, तो क्या वो केवीएस में आवेदन कर सकते हैं? तो यहाँ पर आपका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। आप ओबीसी से हों, एससी से हों या फिर एसटी से हों, अगर आप सीटेट की परीक्षा में 82 मार्क लाकर क्वालिफाइड हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। और सीटेट का कोई भी सर्टिफिकेट 2011 से लेकर 2021 तक कोई भी सर्टिफिकेट होगा वो चलेगा। यानी कि सीटीईटी में 82 मार्क पर भी अगर आप क्वालिफाइड घोषित किए गए हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। कुछ लोग ये भी पूछ रहे हैं कि वो एक साथ टीजीटी के लिए आवेदन कर रहे हैं, साथ ही साथ पीआरटी के लिए भी आवेदन कर रहे हैं, तो उनको फीस कितनी देनी है। देखो फ्रेंड्स, टीजीटी की जो फीस है वो भी पंद्रह सौ रुपये है, पीआरटी की जो फीस है वो भी पंद्रह सौ रुपये है। मतलब कुल फीस आपको कितनी देनी होगी, तीन हज़ार रुपये देनी होगी। और टाइम टू टाइम मैं आप लोगों को कई सारे वीडियोज आपकी हेल्प के लिए बनाता रहता हूं, तो चैनल को आप लोग Subscribe कर लीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आप लोग देखिए, जो भी कमेंट करते हैं वो सारे कमेंट मैं पढ़ता ज़रूर हूँ, भले ही मैं उस पर वहाँ पर रिएक्शन ना दे पाऊँ, लेकिन जब भी कोई महत्वपूर्ण प्रश्न आता है मैं उस पर या तो वीडियो बना देता हूँ या तो वहीं पर उसको आंसर करता हूँ, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं कि कुछ लोग अपने कमेंट बॉक्स में कोई लिंक डाल देते हैं और लिंक डालते ही वो जो कमेंट होता है वो मुझे नहीं दिखता है, वो स्पैम हो जाता है। तो लिंक डालने से बचें, ठीक है। लिंक डालेंगे तो वो दिक्कत हो जाती है, मतलब उसके बाद वो जो कमेंट होता है मुझको नहीं दिखता है। अब आगे बढ़ें तो देखो, एक बहुत ही बड़ा फैसला आया हुआ है इलाहाबाद हाईकोर्ट की ओर से और निश्चित रूप से ये प्रत्येक व्यक्ति से जुड़ा हुआ है और सबके जीवन को प्रभावित भी करेगा। तो क्या है ये फैसला? इलाहाबाद हाईकोर्ट ने परिवार की परिभाषा में शादीशुदा पुत्री को भी शामिल नहीं करने के मेरठ के सीएमओ के आदेश को निरस्त कर दिया है। कोर्ट ने कहा कि विवाहित पुत्री भी परिवार की परिभाषा में आती है।
और इस आधार पर मृतक आश्रित कोटे के तहत पिता की जगह विवाहित पुत्री को भी नौकरी दी जानी चाहिए। कोर्ट ने यह आदेश मेरठ स्थित एक सौ उन्नीस जे ब्लॉक कॉलोनी, तो देखो यहाँ पर जो डिसीजन आया है ये वाकई बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो विवाहित पुत्री है वो भी परिवार में आती है और अगर पिता मृत हो रहा है तो उसकी जगह पर अनुकंपा के आधार पर उसको नौकरी मिल सकती है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ें तो देखो आपको पता ही होगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक प्रश्न पर हालांकि सरकार जो थी वो सुप्रीम कोर्ट तक गई थी लेकिन राहत नहीं मिली और अंत में हाई कोर्ट से डिसीजन क्या आया, डिसीजन ये आया कि जिन लोगों के एक प्रश्न पर उत्तर गलत है तो उनकी कॉपी को रीचेक किया जाए और रीचेक करने के बाद अगर वो पास होते हैं तो लगभग एक हज़ार ऐसे विद्यार्थी हैं जो कि पास भी हो जाएंगे तो उनको नियुक्ति प्रदान कर दी जाए। एक बड़ा यहाँ पर सवाल ये है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सभी सीटें जो हैं वो फुल हैं। ठीक है, इसके बावजूद अगर आप देखेंगे तो लगभग यहाँ पर कुल मिला के अड़सठ सौ की तो लिस्ट जारी हुई थी, तो उनको भी, भी नियुक्ति नहीं मिल पाई है, क्योंकि हाई कोर्ट ने यह भी कहा था कि उनहत्तर हज़ार में एक भी पद आप एक भी पद आप प्लस नहीं कर सकते हैं, ऊपर से प्लस एक हज़ार लोगों को और नौकरी दी जानी है। अब बिना पद ऐड किए कैसे नौकरी मिलेगी या कैसे नौकरी दी जाएगी, ये तो बड़ा मतलब अजीब सा प्रश्न है, लेकिन फिर भी जो डिसीजन है वो यही है। अच्छा, कुछ लोग जानना चाहते थे कि प्रश्न कौन सा था, तो प्रश्न यही था कि शैक्षिक प्रशासन उपयुक्त विद्यार्थियों को उपयुक्त शिक्षकों द्वारा समुचित शिक्षा प्राप्त करने योग्य बनाता है, जिससे वे उपलब्ध अधिक साधनों का उपयोग करके अपने प्रशिक्षण से सर्वोत्तम को प्राप्त करने में समर्थ हो सकें। तो यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विकल्प था एस एन मुखर्जी द्वारा, कैम्बेल द्वारा, वेलफेयर ग्राहम द्वारा या डॉक्टर आत्मानंद मिश्र के द्वारा। यही वो प्रश्न है जिसकी वजह से एक हज़ार अभ्यर्थी जो है वो पास हो गए हैं। और आगे बढ़ते हैं तो देखो, इलाहाबाद विश्वविद्यालय MTS भर्ती परीक्षा 19 को होगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में गैर शैक्षणिक ग्रुप सी के तहत मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS के पदों पर भर्ती के लिए 19 दिसंबर को परीक्षा करवाई जाएगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक के अनुसार परीक्षा में शामिल होने जा रहे अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र इलाहाबाद विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है W W W dot A double L D U N I V dot A C dot in पर मौजूद लिंक, रिक्रूटमेंट पोर्टल वाला जो लिंक है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने परीक्षा के लिए प्रस्तावित सिलेबस भी जारी कर दिया है। परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें सामान्य ज्ञान, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी एक्ट 2005, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के ऑर्डिनेंस, कार्यालयी प्रक्रिया आदि से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे।
और मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग होते हैं, जब वो कोई फॉर्म आता है तो उसमें वो आवेदन कर देते हैं, उनके पास पीजीडीसीए या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता है या कई सारे सर्टिफिकेट नहीं होते हैं, तो किसी के कहने पर कि ये लगा दो, मिल जाएगा, बन जाएगा, मैं करवा दूंगा, और वो लगा भी देते हैं, लेकिन इसका खामियाजा आपको भरना ही पड़ेगा। इसलिए जब भी आप लोग कोई आवेदन किया करें तो अपने सर्टिफिकेट की जो वैधता है उसको ज़रूर चेक करें, अवैध सर्टिफिकेट कतई ना लगाएं। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि एक तो आप जी तोड़ मेहनत करेंगे, जैसे तैसे आप सिलेक्शन भी ले लेंगे, उसके बावजूद आप अंतिम समय में बाहर कर दिए जाएंगे। इसलिए कभी भी फर्जी सर्टिफिकेट आप ना लगाएं। यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो सहायक सांख्यिकी अधिकारी का एक पद आया था 2013-14 में, उसमें विज्ञापन जारी हुआ था। इसके तहत एक चयनित थी सुमन सिंह, उनका पीजीडीसीए का जो प्रमाण पत्र था वो फर्जी पाया गया है, तो यूपीपीएससी ने अब उनका चयन निरस्त कर दिया है। ऐसे बहुत सारे वाकयात जो हैं वो देखने को मिलते हैं। अब जैसे कि अगर बात करें तो बीईओ खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती में 308 नंबर पर चयनित अनुसूचित जनजाति वर्ग के जितेंद्र कुमार गोंड का अनुसूचित जाति का प्रमाण पत्र फर्जी मिलने पर उनका अभ्यर्थन भी आयोग ने 9 नवंबर को निरस्त कर दिया था। अगस्त 2020 आपको याद होगा, पीसीएस 2016 में एसडीएम के पद पर चयनित श्याम बाबू का अनुसूचित जाति का प्रमाण पत्र फर्जी पाया गया था। इसके बाद उनका जो अभ्यर्थन था वो भी निरस्त कर दिया गया था। तो देखो यहाँ पर बहुत ही आपको आ, मतलब सावधान रहने की ज़रूरत है। फर्जी प्रमाण पत्रों पर बिल्कुल भी आप भरोसा ना करें और किसी के भी कहने पर कि कुछ नहीं होता है आप बिल्कुल ऐसा कदम ना उठाएं, एक बड़ा खामियाजा आपको भरना पड़ता है। National health mission Uttar Pradesh में 4000 पदों पर वैकेंसी आई हुई है। इसमें कौन कौन आवेदन कर सकता है? जिनकी अधिकतम उम्र 35 साल हो, आयु सीमा में 5 साल तक की छूट भी मिलेगी। उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से BSc nursing, post BSc nursing और अन्य निर्धारित पात्रताएं अगर हैं तो वो आवेदन कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता के आधार पर शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों का मूल दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा और मूल दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया में उपस्थित होने वाले उम्मीदवारों से कोई टीएडीए देय नहीं होगा। तो वेतनमान कितना रहेगा? बीस हज़ार पाँच सौ रुपये। आवेदन की अंतिम तिथि कब है? तेरह दिसंबर 2022। तो कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर यह नियुक्ति होनी है और इसके लिए जो वेबसाइट है वो कौन सी है? U P N R H M dot G O V dot in. तो जो लोग इस पर आवेदन करना चाहते हैं वे आवेदन इस पर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की थोड़ी सी अपडेट। आपके मन में अभी भी कई सारे प्रश्न होंगे तो वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और देखो केवीएस के बारे में आपको जो है फॉर्म फिलिंग प्रोसेस के बारे में मैंने आपको बता दिया है, उस वीडियो को आप जाकर वॉच कर लीजिए बिफोर अप्लाई। और भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो कि केवीएस का जो पोर्टल है और KVS के लिए एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने आपके लिए बना भी दी है। तो सारी जानकारी मैं आपको Telegram channel study with Gyan Prakash पर भी भेज रहा हूँ, तो उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए और लगातार बने रहिए हमारे साथ। सारी जानकारी और सारी जो उपलब्धता है वो आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। Thank you so much.